हेलो बच्चों, तो अब हम पढ़ेंगे आगे का। आगे आपकी बुक में है पेज नंबर वन सेवन सेवनटीन पे एक्टिविटी। एक्टिविटी में है टॉपिक क्या है? Long jump. In this game of long jump how many jumps will each animal take to cross 24 logs? A number of logs they can jump at a time is given below. मतलब इस आ, में देखिए ये एक गेम है एनिमल्स का जिसमें ये यहाँ पे 24 लॉग्स रखे हैं। What is the meaning of logs? Logs मतलब होता है लकड़े, ठीक है। 24 लकड़े रखे हैं तो उनमें से इसमें लिखा है कैपेसिटी हर एनिमल का कि कौन सा एनिमल कितने लॉग्स को क्रॉस कर सकता है एक जंप के साथ, मतलब वो एक बार कूद के कितने लकड़ों को क्रॉस कर सकता है। तो सबसे पहले क्या है, जेब्रा। जेब्रा का कितना कैपेसिटी है क्रॉस करने का, मतलब वो कितना कूद सकता है, तो वो टू लॉग्स को क्रॉस कर सकता है एक बार में, ठीक है। इस तरह से सबका दिया हुआ है। फ्रॉग है, फ्रॉग का एट है, लायन है, लायन का थ्री है, मंकी का फोर है और बियर का सिक्स है, ओके। तो यहाँ पे सबका कैपेसिटी लिखा हुआ है। साइड में आपके बुक में इधर देखिए एक बॉक्स दिया है, number of jumps in which the animal complete all the logs, मतलब कितने बार वो लोग कूद के सारा अपना लॉग्स कंप्लीट कर सकते हैं, ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो क्योंकि लायन की कैपेसिटी कितनी है बच्चों, थ्री है, तो हम आ, हमें कितने बार लायन को कुदाना पड़ेगा तो ट्वेंटी फोर लॉग्स कंप्लीट होगा, तो वो आपको काउंट करके लिखना पड़ेगा। One two three, one two three two times, one two three three times, one two three four times, इस तरह से। तो थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, तो मीन्स हमें लायन को एट टाइम्स कुदाना पड़ेगा। उस तरह से अब जेब्रा को देखेंगे, जेब्रा की कैपेसिटी है टू लॉग्स को क्रॉस करने की, तो टू टू करके जेब्रा कितने कितने जंप में पूरे लॉग्स को क्रॉस करेगा, पूरे लकड़े को कितने बार कूद के क्रॉस करेगा, वो हमें लिखना है। तो उसका आंसर क्या आएगा, ट्वेल्व जंप्स। कैसे, टू ट्वेल्व ज़ा ट्वेंटी फोर, और उसे ट्वेल्व टाइम्स टू टू करके आप अगर काउंट भी करोगे two two logs two two, तो वो ट्वेल्व टाइम्स कूदना पड़ेगा उसे। इसी तरह से फ्रॉग है, तो फ्रॉग का तो ज़्यादा कूद रहा है फ्रॉग कितना, तो eight logs at a time, तो एट का टेबल बोलेंगे हम, एट वन ज़ा eight, eight two are sixteen, eight three are twenty four. तो फ्रॉग को कितने टाइम्स कूदना पड़ेगा, थ्री टाइम्स, थ्री जंप्स में उसका कंप्लीट हो जाएगा ट्वेंटी फोर लॉग्स। उसके बाद है बेयर। बेयर का कितना कैपेसिटी है, six logs at a time, ठीक है, मतलब एक बार में सिक्स लॉग्स को क्रॉस करने का। तो सिक्स के टेबल बोलेंगे, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, सिक्स थ्री are eighteen, six four are ट्वेंटी फोर तो बेयर को कितना करना पड़ेगा? फोर जंप्स और लास्ट में क्या है? मंकी है। मंकी का कितना कैपेसिटी है? फोर लॉग्स का। तो वो फोर लॉग्स करके कितने बार में करेगा? तो फोर वन ज़ा फोर फोर टू ज़ा एट फोर थ्री are twelve four four are sixteen four five ज़ा ट्वेंटी फोर सिक्स are twenty four. Means monkey को कितने टाइम में क्रॉस करना होगा? ट्वेंटी फोर कब आया? तो फोर सिक्स are twenty four, यानी उसको सिक्स राउंड्स में उसका ट्वेंटी फोर हुआ। तो ये एक्टिविटी समझ में आया बच्चों? अब नेक्स्ट पेज पे चलेंगे, इंसेक्ट्स you see. ये इंसेक्ट्स आप लोग अपने डेली लाइफ में अक्सर देखते होंगे, इनमें से काफ़ी सारे इंसेक्ट्स। तो अब हमें सबका पहचानना है, नाम तो सबका दिया हुआ है यहाँ पे, हमें पहचानना है कि कौन सा इंसेक्ट किस नंबर पे है। ओके, तो सबसे पहले क्या है? बटरफ्लाई। क्या है? बटरफ्लाई है ना। तो बटरफ्लाई कितने नंबर पे है? इधर आंट है, क्रिकेट है, उसके बाद क्या है? बटरफ्लाई है। तो बटरफ्लाई के आगे जो राउंड है उसमें हम क्या लिखेंगे? वन। क्या लिखेंगे? वन लिखेंगे। उस तरह से सेकंड है, ये क्या है? इसको आप लोग पहचान रहे हो? टू नंबर की ड्राइंग पे क्या है ये बच्चों? ये कॉकरोच है। क्या है? कॉकरोच है। तो कॉकरोच देखिए लास्ट से सेकंड नंबर पे है ना, सेकंड लास्ट नंबर पे। तो कॉकरोच के आगे जो सर्कल है उसमें आप क्या लिखोगे? टू लिखोगे। क्या लिखोगे? टू। उसके बाद थर्ड है, थर्ड वन क्या है बच्चों? बी है ना। कौन सा बी है? हनी बी है। ये क्या है? हनी बी है, हनी बी है। तो इसे हम क्या करेंगे? हनी बी के आगे थ्री लिखेंगे। क्या लिखेंगे? थ्री। हनी बी कहाँ है? कॉकरोच के जस्ट एक ऊपर है। फिर फोर्थ वन क्या है? ये पहचान रहे हो आप लोग? फोर्थ वन है आंट। क्या है? चींटी। तो चींटी सबसे पहले नंबर पे दिया हुआ है यहाँ, तो बॉक्स में हम क्या लिखेंगे? फोर लिखेंगे। तो ये हमारा क्या हो गया? आंट हो गया। इसके बाद फिफ्थ नंबर पे है, ये कौन सा बी है, कौन सा फ्लाई है? ड्रैगन फ्लाई। ये आप लोग देखते होंगे, स्पेशली गर्मी के टाइम पे ये काफ़ी उड़ते हैं ना, हेलीकॉप्टर जैसा दिखता है, इसे हम क्या कहते हैं? ड्रैगन फ्लाई कहते हैं। तो ड्रैगन फ्लाई के आगे आप क्या लिखोगे? फाइव लिखोगे। उसके बाद सिक्स्थ वन क्या है बच्चों? इसे हम क्या कहते हैं? फायर फ्लाई। हिंदी में क्या बोलेंगे? जुगनू। जो अंधेरे में येलो कलर का लाइट जलता है ना, इसमें बहुत सुंदर लगता है ना, ये जुगनू है। इसे इंग्लिश में क्या कहते हैं? फायर फ्लाई कहते हैं। ये सबसे लास्ट में दिया हुआ है, तो हम इसके आगे बॉक्स में क्या लिखेंगे? सिक्स लिखेंगे। फिर सेवेंथ वन है, इसे हम क्या कहते हैं? ग्रास हॉपर जैसा दिख रहा है ना, इसको हम एक्चुअली कहते हैं क्रिकेट। क्या कहते हैं? क्रिकेट।
इस तरह के दिखने वाले इंसेक्ट्स को एक्चुअली क्रिकेट ही कहा जाता है। और सबसे लास्ट में बचा वो क्या है? लेडी बर्ड। ये बहुत छोटा आता है और इसका कलर कितना ब्यूटीफुल है, देखिए रेड एंड ब्लैक। ये बहुत सुंदर लगता है ना देखने में। इसे हम क्या कहते हैं? लेडी बर्ड कहते हैं। तो आगे जो लेडी बर्ड वाला बॉक्स है उसके आगे सर्कल है, सर्कल में आप क्या लिखोगे? नंबर एट। ओके, इसके बाद नेक्स्ट पेज पे आते हैं बर्ड्स इन द वर्ल्ड. हम क्या क्या पढ़े? हमने फ्रूट्स पढ़ा, हमने फ्लावर्स पढ़ा, हमने इंसेक्ट्स पढ़ा। अब हम क्या पढ़ेंगे? बर्ड्स पढ़ेंगे, बर्ड्स इन द वर्ल्ड. तो फर्स्ट बॉक्स है, इसमें ड्राइंग दिया हुआ है और उसके बारे में लिखा गया है। क्या लिखा गया है? I have wings and feathers but I can not fly. Means ये एक ऐसा बर्ड है जिसके पास पंख है पर वो उड़ता नहीं है, वो उड़ नहीं सकता। तो इसे हम क्या कहते हैं बच्चों? इस बर्ड को कहते हैं हम ऑस्ट्रिच। क्या कहते हैं? ऑस्ट्रिच। सेकंड नंबर पे है I drill wood to make my nest. Means मैं वुड यानी पेड़ की लकड़ी में छेद करता हूँ अपना नेस्ट यानी अपना घर बनाने के लिए। तो ये कौन सा बर्ड हुआ? क्योंकि ये वुड को ड्रिल करता है, लकड़ी में छेद करता है, इसलिए इसे हम क्या कहते हैं? वुड पैकर। क्या कहते हैं हम? वुड पैकर। थर्ड है I live in lakes, ponds and rivers. मैं लेक्स, पॉन्ड्स और रिवर्स में रहता हूँ। तो पानी में रहता है ये बर्ड। तो ऐसा कौन सा बर्ड है? ऐसा तो एक ही बर्ड है ना, उसे हम क्या कहते हैं? डक। क्या कहते हैं? डक। नंबर फोर पे है I am a hunter, I have a very sharp eyesight. ये एक ऐसा बर्ड है जो हंटर है यानी शिकार करके खाता है और इसकी आईसाइट यानी इसकी नज़रें बहुत शार्प है, तेज है। तो इसे हम क्या कहेंगे? इस बर्ड का नाम क्या है? पहचान रहे हो आप लोग? इस बर्ड का नाम है ईगल। क्या नाम है? ईगल। इसके बाद फिफ्थ है I fly from cold countries to warm countries in winter. मतलब ठंडे देश से गर्म देश में ये बर्ड ट्रैवल करता है, जाता है उड़ के। इससे हमें क्या पता चलता है कि ये बर्ड ठंडी जगह पे नहीं रहता है, ये अपने लिए गर्म कंट्री, गर्म जगह ढूंढ के वहाँ रहता है, उड़ के ये चला जाता है। तो इस बर्ड को हम क्या बोलते हैं? वागटेल। क्या बोलते हैं? वागटेल। इसके बाद लास्ट बर्ड है, क्या नाम है इस, इसका? क्या है? आई सिंग स्वीट सॉन्ग्स। मैं बहुत ही स्वीट सॉन्ग्स गाता हूँ। तो ये कौन सा बर्ड हुआ?
नाइटिंगेल। कौन सा बर्ड है? नाइटिंगेल। यहाँ तक समझ में आया बच्चों? हमने आज कौन से कौन से बर्ड्स देखे? सबसे फर्स्ट है उसे हम क्या कहते हैं? ऑस्ट्रिच। ऑस्ट्रिच के पास विंग्स है यानी पंख है, लेकिन वो उड़ता नहीं है। सेकंड है वुडपेकर। वुडपेकर क्या करता है? वुडपेकर लकड़ी में छेद करके अपना नेस्ट बनाता है। थर्ड है ये डक है। डक कहाँ रहता है? लेक्स, पॉन्ड्स और रिवर्स में। फिर फोर्थ वन है I am a hunter, I have a very sharp eyesight. Eagle है, ये हंटर है मतलब शिकारी है, शिकार करता है और इसकी आईसाइट बहुत तेज है, इसकी नज़रें बहुत तेज है। इसके बाद है वागटेल। वागटेल गर्म कंट्रीज़ में रहता है, जहाँ थोड़ी गर्मी हो, ये ज़्यादा ठंडी जगह नहीं रहता। अगर जिस कंट्री में ये है वहाँ ठंडी का सीज़न आता है तो ये यहाँ वहाँ से उड़ के चले जाता है गर्म कंट्री में, वार्म कंट्रीज़ में। उसके बाद लास्ट है, क्या है ये? नाइटिंगेल। नाइटिंगेल क्या करता है? बहुत ही स्वीट सॉन्ग्स गाता है। यहाँ तक समझ में आया बच्चों? अब हम आगे देखते हैं hunter and hunter and hunted means वो जो हंटर है मतलब जो शिकार करते हैं, और हंटेड यानी जिनका शिकार होता है, जो कमज़ोर हैं। चलिए, colour the circle red of the animals which are hunters and blue for those which are hunted. Okay, तो पहले तो हम did you know पढ़ेंगे। A shark is an efficient predator. It can smell blood even when there is only one drop in 100 million gallons of sea water. It can also smell it from 10 miles away. मतलब जो शार्क होते हैं, शार्क आप लोगों को पता है ना, जो सी में रहते हैं, एक तरह का क्या है ये, मछली है। तो ये बहुत ही बड़ा होता है, तो ये ब्लड स्मेल कर लेता है, यानी बहुत सारे पानी में अगर एक बूंद भी ब्लड है तो उसे पता चल जाता है। ये बहुत दूर यानी ten miles away, ten miles दूर रहता है, फिर भी उसको ब्लड का स्मेल आ जाता है। इसका स्मेल सेंस इतना अच्छा होता है। अब नंबर वन पे कौन सा एनिमल दिया है हमें? रैबिट। रैबिट के इधर सर्कल कौन से कलर का है? ब्लू कलर का है। इसका मतलब वो हंटेड एनिमल है, मतलब उसका शिकार होता है। रैबिट शिकार नहीं करता है, रैबिट यानी वेजिटेरियन है, ठीक है। सेकंड नंबर पे है ईगल। ईगल के बारे में हमने बर्ड्स वाले पेज पे पढ़े थे।
ईगल क्या है? हंटर है, मतलब वो शिकार करता है, ओके। उसके बाद थर्ड नंबर पे है स्नेक। स्नेक भी छोटे एनिमल्स जैसे फ्रॉग हो गया, रैट हो गया, फिर कैमेलियन हो गया, इन सब का वो शिकार करके खाता है। तो स्नेक क्या है? नॉन वेजिटेरियन हो गया, राइट। तो वो हंटर है। इसके बाद फोर्थ नंबर पे स्क्वेरल। स्क्वेरल आप लोग देखे होंगे, गिलहरी, जो कि पेड़ों पे बहुत जल्दी जल्दी चढ़ते उतरते हैं। ये लोग क्या खाते हैं? नट्स खाते हैं। तो ये लोग वेज खाते हैं, ये लोग किसी का शिकार नहीं करते हैं। तो ये ब्लू डॉट हो गया, ओके। उसके बाद फिफ्थ नंबर पे है डियर। डियर भी वेज होते हैं, मतलब वो किसी का शिकार नहीं करते हैं। इनफैक्ट लायन या टाइगर उनका शिकार करके उनको खा जाते हैं। सिक्स नंबर पे है पेंगुइन। पेंगुइन भी हमारा हंटर है, ठीक है। हंटर मतलब वो शिकार करता है। उसके बाद सेवेंथ नंबर पे है फॉक्स। फॉक्स भी छोटे एनिमल्स को मार के खाता है, हंटर है। और एट्थ क्या है? टाइगर। टाइगर भी छोटे एनिमल्स को मार के खाता है, नॉन वेजिटेरियन है। नॉन वेजिटेरियन नहीं कह सकते, एक्चुअली हम इनको क्या कहते हैं, ये आप लोग आगे क्लास में जाके पढ़ोगे, इनको हम कहते हैं कार्निवोरस, यानी जो दूसरे एनिमल्स को खाते हैं, ऐसे एनिमल या बर्ड। फिर नाइन्थ नंबर पे है फिश। फिश कभी भी दूसरे फिश को नहीं खाते हैं, छोटे वाले फिश जो होते हैं वो हंटेड होते हैं, मीन्स बड़े फिश छोटे फिश को खाते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब वो हंटेड एनिमल, वो हंटेड है, तो वो ब्लू डॉट है। यहाँ तक आया समझ में? अब हम आगे पढ़ेंगे अवर एनिमल फ्रेंड्स। वो एनिमल जो हमारी हेल्प करते हैं, किसी न किसी तरह हमारे काम आते हैं, तो वो उन्हें हम क्या कहते हैं? Animal friends. Choose the correct word from the brackets to find out what we get from our animal friends, then write it in the blank. मतलब फिल इन द ब्लैंक्स दिए हैं और ऑप्शंस दिया गया है जिससे हमें बताना है कि हमें कौन सा एनिमल क्या देता है, ओके। सबसे फर्स्ट है a dash give us wool. Wool यानी ऊन, हमें कौन देता है ऊन? ऊन जिसका स्वेटर बना बनता है वो हमें कौन देता है? शीप देता है, कैट नहीं देता है। हमें शीप से वूल मिलता है, जो शीप के बाल होते हैं उसे निकाल के उसका वूल बनाते हैं। सेकंड नंबर पे honey bees, honey bees give us dash. Honey bees हमें क्या देते हैं? पल्सेस और हनी, दाल देते हैं या हनी देते हैं? हनी बीज हमें हनी देते हैं। थर्ड नंबर पे है हेंस गिव अस डैश।
एग्स और मिल्क। हेंस यानी मुर्गी हमें क्या देती है? दूध देती है? नहीं, मुर्गी हमें क्या देती है? अंडा देती है। उसके बाद फोर्थ नंबर पे है animal dash is use to make leather jacket, shoes and belts. जो लेदर के जैकेट होते हैं, शूज़ होते हैं, बेल्ट होते हैं, वो एनिमल के किस पार्ट से बनते हैं? स्किन से या लिम्ब से? तो स्किन से बनते हैं। किससे? स्किन से। एनिमल की स्किन से लेदर रहता है और लेदर की काफ़ी चीज़ें बनती हैं, jacket, shoes, belts, in fact कोई कोई पर्स भी लेदर का ही बनता है। फिफ्थ नंबर पे है we get dash from the silk worm. हमें सिल्क वॉर्म से क्या मिलता है? कॉटन मिलता है या सिल्क मिलता है? सिल्क मिलता है। सिल्क हमें किससे मिलता है? सिल्क वॉर्म से, मीन्स एक तरह का कीड़ा रहता है वो सिल्क बनाता है। सिक्स नंबर पे है a cow gives us dash milk या कॉफ़ी। काउ हमें क्या देती है? मिल्क देती है या कॉफ़ी देती है? मिल्क देती है। गाय हमें दूध देती है, दूध को इंग्लिश में मिल्क कहते हैं। सेवेंथ नंबर पे है dash from sheep is use to make woollen clothes. Sheep से वुलन क्लोथ्स बनते हैं, राइट? तो वो शीप के क्या चीज़ का बनता है? शीप हमें सिल्क तो देता नहीं है, तो शीप हमें क्या देता है? वूल देता है। तो वूल से क्या बोलता है? वुलन क्लोथ्स यानी ऊनी कपड़े। एट्थ नंबर पे है elephants, horses and camels are used for dash. Cycling या जॉय राइड्स। एलिफेंट, हॉर्स या कैमल्स जो होते हैं वो किस लिए यूजफुल है? तो ये जॉय राइड्स यानी हमारे इंजॉयमेंट के लिए, हमारी खुशी के लिए हम इनका राइड करते हैं, इन पे चढ़ के हम इनको चलाते हैं। जैसे घोड़े पे घोड़ा चलाते हैं, उस तरह से हाथी पे भी बैठते हैं, कैमल्स पे भी आप लोग बैठे होगे। इसके बाद नाइन्थ वन है animal dash is used as manure to make the soil fertile. Soil fertile actually क्या होता है? ये पेड़ों को खाद देने के लिए होता है। तो एनिमल का क्या चीज़ होता है जो सॉइल को फर्टाइल करता है यानी मिट्टी को उपजाऊ बनाता है, वो क्या है? तो एनिमल हेयर है या एनिमल डंग है? एनिमल डंग है। एनिमल डंग मीन्स एनिमल्स का जो भी, जैसे गाय का गोबर रहता है उस तरह से हर एनिमल की पॉटी जो रहती है वो सॉइल को फर्टाइल करते हैं, ठीक है। Did you know domestic dogs are omnivorous? They feed on a variety of foods including grains, vegetables and meats. क्या आप लोगों को पता है जो डोमेस्टिक डॉग्स होते हैं यानी जो पालतू कुत्ते होते हैं जिन्हें हम पालते हैं वो ऑमनीवरस होते हैं। मैंने कार्निवोरस और हर्निवोरस बताई है आप लोगों को, राइट? बट ऑमनीवरस क्या है? ऑमनीवरस मतलब जो वेज और नॉन वेज दोनों खा ले, ठीक है। जो तो वो क्या खाते हैं डॉग्स? जो पालतू कुत्ते होते हैं वो ग्रेन्स खाते हैं, ग्रेन्स यानी राइस वगैरह खाते हैं और इसके अलावा वेजिटेबल्स भी खाते हैं।
और उसके अलावा नॉन वेज में मीट भी खाते हैं, मतलब मांस भी खाते हैं। यहाँ तक क्लियर है बच्चों? अब हम आगे पढ़ेंगे लुकिंग सेम। लुकिंग सेम में क्या है, कुछ एनिमल्स होते हैं जो सेम दिखते हैं लेकिन एक दूसरे से अलग होते हैं। आज हम उनके बारे में पढ़ेंगे। टर्टल, टर्टल और उसके साथ क्या है, टर्टोइज, ये एक जैसे दिखते हैं। It lives in water, it has webbed feet. अब उनमें डिफरेंस क्या है, तो टर्टल क्या पानी में रहता है और उसके वेब्ड फीट होते हैं, मीन्स तैरने के लिए जो अलग तरह के पैर होते हैं। उसी तरह से है tortoise, it lives on land, it has short legs. Tortoise land में रहते हैं और उनके पैर छोटे-छोटे होते हैं। दूसरा है माउस और रैट। माउस और रैट अलग-अलग एनिमल्स हैं। Mouse is a small in size and it has a skinny tail, मतलब माउस की जो रहता है उसकी पूंछ पतली रहती है और उसका साइज़ छोटा रहता है। उसी के साथ जो रैट है वो माउस से बड़ा रहता है और उसका टेल यानी उसका पूंछ भी उससे बड़ा रहता है। उसके बाद आता है चिंपांजी और गोरिल्ला। इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है, तो chimpanzee has a pink face, chimpanzee के पिंक फेस होता है और it eats plants and animals, वो प्लांट्स और एनिमल्स खाते हैं, ठीक है। उसी के अलावा जो गोरिल्ला होता है उसके ब्लैक फेस होता है और ये मोस्टली क्या खाते हैं, प्लांट्स ही खाते हैं, मीन्स ये हर्बीवरस होता है, वेजिटेरियन टाइप। उसके बाद आते हैं लास्ट है जैगुआर और लिपर्ड। जैगुआर और लिपर्ड में क्या डिफरेंस है, तो jaguar is more muscular than a leopard. Jaguar के मसल्स लिपर्ड से ज़्यादा होते हैं और leopard fur is marked with rosettes. जो लिपर्ड्स के फर होते हैं यानी उनके ऊपर जो उनका, अ, रोआ होता है, उनके जो बाल होते हैं उसमें रोजेट्स जैसे डिज़ाइन होते हैं जो कि जैगुआर से अलग होते हैं। तो इस तरह से हम सारे एनिमल्स को डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, मीन्स उनमें फ़र्क बता सकते हैं। यहाँ तक समझ में आया बच्चों? Thank you.